तो C M A foundation January 22 के एग्जामिनेशन हो चुके कंप्लीट। बात करते हैं रिजल्ट डेट्स की, तो सी एम ए फाउंडेशन का आपका ऑनलाइन होम बेस्ड एग्जामिनेशन हुआ था, जिसके जो result institute three to four weeks के अंदर अंदर ही डिक्लेयर कर देती है, इसका विद इन अ मंथ। इसका आपका जनवरी एंड से पहले पहले रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। लेकिन अगर ऐसा होता है तो आप चाहे तो अपना जो रजिस्ट्रेशन है जून 22 एग्जामिनेशन के लिए भी करवा सकते हैं। लेकिन नॉर्मली ऐसा होता नहीं कि किसी C M A foundation December 21 attempt के स्टूडेंट जो है डायरेक्टली नेक्स्ट फोर मंथ, अभी आप देखें जनवरी इसकी कंपैरिजन में तो नेक्स्ट फोर मंथ जून 22 एग्जामिनेशन के लिए एलिजिबल हो जाता है। अगर किसी ने C M A foundation December 21 का अटैम्प्ट दिया तो वो C M A intermediate December 22 के लिए ही एलिजिबल होता है, नॉर्मली तो ऐसा ही होता है। तो अगर इस चीज़ को कंसीडर करें तो इंस्टीट्यूट जो है आपका रिजल्ट चाहे तो फरवरी में भी डिक्लेयर कर सकती है, जिससे आप जो दिसंबर 22 एग्जामिनेशन देने के लिए एलिजिबल हो सी एम ए इंटरमीडिएट का। सो ये अब इंस्टीट्यूट के ऊपर है कि इंस्टीट्यूट आपका रिजल्ट जो है जनवरी 22 में डिक्लेयर करता है या फरवरी में। मैंने दोनों चीज़ें आपको एक्सप्लेन कर दी। अगर इंस्टीट्यूट जनवरी 22 में डिक्लेयर करता है तो उन्हें फिर एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि आप जून 22 में एग्जामिनेशन देने के लिए एलिजिबल है कि नहीं है, या तो कुछ वो स्पेशल प्रोविजन अप्लाई कर देगी आप जून 22 एग्जामिनेशन देने के लिए भी एलिजिबल है और आप पहले ऐसे बैच के स्टूडेंट बन जाएंगे जो कि डायरेक्टली नेक्स्ट फोर मंथ्स के अंदर अपना सी एम इंटरमीडिएट का एग्जामिनेशन भी दे सकते हैं। वरना इंस्टीट्यूट यही करेगा कि आपके रिजल्ट जो है फरवरी मंथ में डिक्लेयर कर देगा। तो मैंने आपको दोनों ही चीज़ें एक्सप्लेन कर दी C M A foundation result dates के रिगार्डिंग में। देखते हैं इंस्टीट्यूट इस बार क्या करती है। बेस्ट विशेज आपके रिजल्ट के लिए, आप अच्छे नंबरों से एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करेंगे। और सी एम इंटरमीडिएट के रिगार्डिंग में कंप्लीट डिटेल वीडियो मैंने बना रखी है, link in the description box. Video को लाइक करना ना भूलिएगा, कमेंट करके बताएगा कि आपका पेपर कैसा रहा। चैनल में नहीं तो चैनल को SUBSCRIBE करके नोटिफिकेशन बेल ओपन करना ना भूलिएगा। और आप चाहे तो Telegram चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, link in the pin comment. और आपके कोई डाउट्स हो तो आप Instagram में भी कनेक्ट कर सकते हैं। Thank you so much for watching the video.